फेंपडों और आक्सिजन लेवल को बढ़ाने के लिए रामबान की तरह लाबदायक होते हैं पीपल के पत्ते आज जानेंगे इसके चमतकारिक लाब दोस्तों एक बेहदी लाबदायक और स्वास्ट दायक जानकारी के साथ एक बार फिर आप सभी का स्वस्त भारत चैनल पर स्वागत है पीपल के व्रक्ष को कल्प व्रक्ष भी कहा जाता है हिंदू धर्म में पीपल के पेड़ का बहुत महत होता है इसका महत धर्म के साथ साथ स्वास्त के लिए भी कही तरह से फायदे मन्द होता है आईए जानते हैं पीपल के पत्तों के प्रमुक लाब पीपल के पत्तों से आक्सिजन लेवल बढ़ाया जा सकता है आईउरवायस से जुड़े लोगों का कहना है कि प्रतिदिन दो पीपल के पत्तों का सेवन करने से आक्सिजन का लेवल बढ़ सकता है इसके लिए आपको रोजन पीपल के दो पत्तों को चवाब कर सेवन करना चाहिए पीपल में माइस्टर कंटेंड, कार्बो हाइडरेट, प्रोटीन, फैट, फाइवर, एलसियम, आईरन, कॉपर और मेगनिसियम के तद्व मुझूद होते हैं फैपनों के लिए फायदे बंद होते हैं पीपल के पत्ते फैपनों के राष्ते में सूजन, कसाव उत्पन होना, गले में गरगराट, सांस में तकलीब, सीने में जगडन के साथ, खांसी आने पर आप पीपल के पत्तों का सेवन कर सकते हैं पीपल के पत्तों के अर्थ में ऐसे विशेज गुन पाये जाते हैं जो बार्क्रोस आई पाई पर प्रभावी असर दिखा सकते हैं सांस के रोगियों को हर रोज पीपल के दो हरे पत्तों का इस्तिमाल करना चाहिए इसके इस्तिमाल से आराम मिलता है और साथ ही पीपल के पत्ते आक्सियन लेवल बढ़ाने में आपकी मदद करेंगे इम्मुनिटी को बढ़ाते हैं पीपल के पत्ते पीपल का पत्ता रोग पृतिरोदक छंपता को बढ़ाता है कोरोना के बढ़ते संक्मन के बीच हर व्यक्ति को रोग प्रतिद्रक्षमता को बढ़ाना अनिवार हो गया है इतनी मजबूत इम्मूनिटी हो जानी चाहिए कि संक्मन हा भी ना हो इसके लिए आप पीपल के पत्तों का सेवन कर सकते हैं लिवर के लिए फायदेमन होते हैं चादा सराप का सेवन करने से जिसका लिवर खराब हो जाता है ऐसे में लिवर को सष्ट रखने के लिए पीपल के पत्तों का सेवन किया जा सकता है पीपल में लीवर को डेमेज होने से बचाने के लिए एक विशेश क्रिया पाई जाती है इसके अर्प का उपयोग करने से लीवर को खराब होने से बचाया जा सकता है इसके लिए लीवर के रोगियों को प्रतिजिन सुबह वाश्याम दो पीपल के पत्तों का सेवन करना चाहिए कब से दिलाता है निजाद अगर आप कब की समस्चा से परिशान है आप के लिए पीपल के पत्ते का बड़िया विकल्ब कोई हो नहीं सकता पीपल की पत्ती में थेरिटिक तत्प पाये जाते हैं जिसका उप्योग करने से कब में आराम मिल सकता है पीपल के पत्तों को जूस को रूप में इस्तिमाल करके आप कब की समस्चा से चुकार अपा सकते हैं साथ या पीपल के पत्ते को सुका कर घी के साथ भी उप्योग कर सकते हैं दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही एक अगले वीडियो में बहुती लाबदायक जानकारी के साथ फिर मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार